हेलो दोस्तों, डिजिटल मेगनेट की यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप फेस्बुक पिक्सल को अपने नन वर्डिस विफसाइड में कैसे एड़ कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो जैसा कि हमने आपको पहले बतार रखा है कि आप कैसे फेस्बुक पिक्सल कोड को क्रियेट कर सकते हैं अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने फेस्बुक पिक्सल कोड को अपने विफसाइड में एड़ कर सकते हैं इसके लिए आप चाहे तो Facebook helper की मदद भी ले सकते हैं, हमने description में Facebook helper page का link mention कर रखा है, आपको Facebook pixel code को अपने website के header page में add करना है, ताकि यह पूरे website में applicable हो सके, यह आपको ध्यान रखना है कि यह जो आपका pixel code होगा, वो header के starting और ending के बीच में ही हो, ताकि यह अपके पूरे website में integrate हो सके, जैसा कि हमारा Facebook pixel code पहले से ही किरिये ठोड़का है, तो उसके लिए अब हम सबसे पहले अपने Facebook adminizer पे जाएंगे, उसके बाद वहाँ पे आपको एक action का button दिखेगा, उसके क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे view pixel code करके एक tab दिखेगा, उसके आपको क्लिक करना है और यह जो pixel code है उसको copy कर लेना है, अब आपको अपने website के FTP में login करना है, और उसके बाद वहाँ पे आपको आपके website का header page होगा, उसको open करना है और उसमें आपको head tag, जो head tag होता है website का उसको find out करना है और आपको यह ध्यान रखना है कि आपका यह pixel code है, वो head tag के starting और ending bracket के बीच में होना चाहिए, क्योंकि यह जो facebook pixel होता है, यह important होता है कि यह head tag के अंदर ही हो, head tag के अंदर अपने code को paste करने के बाद उस page को save कर लेना है, इस तरह से आप अपने facebook pixel code को अपने website के साथ integrate कर सकते हैं, facebook pixel code website के साथ integrate करने के बाद अब हम आपको बताने जा रहे हैं, कि आपने जो यह pixel code put किया है, यह काम कर रहा है कि नहीं, यह आप कैसे पता करेंगे, इसके लिए आप सबसे पहले google पे जाएए, गूगल chrome अगर आप google chrome ब्राउजर नहीं उस कर रहे हैं, तो आप उसको download कर लीजिए, और उसमें google में आप type कीजिए facebook pixel helper, यह एक extension है, जो आप की मदद करता है, यह पता करने में कि आपने जो pixel code डाला है, वो वर्क कर रहा है की नहीं, तो आप जैसे ही google पे यह type करोगे facebook pixel helper, तो आपके सामने बहुत साड़े option आएंगे, उसमें सबसे पहले extension का option होगा facebook pixel helper, आपको यह extension अपने browser में add कर लेना है, इस extension को अपने browser में install करने के बाद, अब हम अपने website को open करेंगे, website open होने के बाद, आप top left side के top में देख सकते हैं, कि आपको आप यहाँ पे साड़े extension सो हो रहे होंगे, इस extension में आप जैसे देख रहे हो, कि यहाँ पे आपको facebook pixel का option भी दिख रहा है, आपको उस पे click करना है, यह हमें बताएगा कि हमारा code सही से work कर रहा है कि नहीं, जैसे ही आप इस पे click करोगे, आपके सामने एक pop-up open होगा, और यह हमें बता देगा कि आपकी website में pixel जो है, वो सही काम कर रहा है कि नहीं, तो जैसे आप देख रहे हो, अभी हमारे website में 2 pixel add है, एक pixel वो test के लिए हमने डाला था, और दूसरा देखो जो हमने अभी create किया था, जो हमने अभी अपने website में put किया था, तो वो इस id भी यहाँ पे show हो रही है, कि हाँ आपका जो यह code है, यह work सही कर रहा है, और अब यह जो code है, वो आपके website पे जो भी visitors आएंगे, उनका सारा information आपके pixel code में वो store करेगा, यह बहुत ही helpful होता है, आपको facebook पे पे जब आप remarketing यूज करोगे, या अपना audience create करोगे, इसके लिए आप इसको use कर सकते हो, यह बहुत ही helpful होता है, यूजर की behaviors को identify करने के लिए, कि आपके पास कैसे users आ रहे हैं, और audience create करने में यह बहुत ही important किरदार निवाता है, तो ऐसे आप अपने facebook pixel पे, आप अपने website को add कर सकते हैं, और वहां से users के data या उसके behavior को अपने audience के लिए save कर सकते हैं, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, हमें comment करके बताए, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, तो इसको like and share करना न भोले, digital marketing के और भी वीडियो के लिए, हमारे YouTube चैनल को subscribe करना न भोले, हमसे जूरे न रहने के लिए धन्यवाद, Thank you.